अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to the lecture. जैसा कि हमने previous lecture में power series के बारे में डिस्कस किया था कि power series हमारे पास क्या होती है और कैसे हम power series को फंक्शन की फॉर्म में लिख सकते हैं या किसी भी फंक्शन को हम power series की फॉर्म में किस तरह कन्वर्ट कर सकते हैं। ये जो टॉपिक है function as a power series, ये हमने अपने previous lecture में डिस्कस कर चुके हैं। अब हमने ये देखना है कि we will see that this strategy is useful for, कि ये जो हम फंक्शंस को power series की फॉर्म में लिख रहे हैं ये हमारे पास यूज़फुल कहाँ पर है। Integrating function without elementary anti derivatives, हम किसी भी फंक्शन को इंटीग्रेट कर सकते हैं एलिमेंट्री डेरिवेटिव उसके फाइंड किए बगैर। जैसे कि हम लोग जो है इंटीग्रेशन किसी भी फंक्शन की, एक तो हम रूल्स के मेथड से हमने पहले इंटीग्रेशन डिस्कस किया है, उसके अलावा हमने फंक्शन को अप्रोक्सीमेट भी किया था डिफरेंट रूल्स यूज़ करके, जिसको हमने न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन की थी। अब ये थर्ड जो है हम मेथड पढ़ने लगे हैं जिसमें हम लोग formulas नहीं यूज़ करेंगे इंटीग्रेशन के और ना ही इसकी न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन करेंगे, बल्कि इसको हम लोग जो है वो power series की मदद से फंक्शंस की जो है वो इंटीग्रेशन करने जा रहे हैं। उसके अलावा ये जो हम कंसेप्ट रीड किया हम लोगों ने डिस्कस किया लास्ट टाइम भी, फंक्शन या power series, ये डिफरेंशियल इक्वेशंस को भी सॉल्व करने के लिए यूज़ होता है और अप्रोक्सीमेटिंग फंक्शंस, फंक्शन को अप्रोक्सीमेट्स भी करने के लिए यूज़ होता है बाय पॉलिनोमियल्स। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि ये हमारे पास जो है आ, मैं क्विकली जो है वो ये रिवाइज कंसेप्ट जो है वो थोड़ा सा रिवाइज करवाने जा रही हूँ आपको, जो कि हमने previous lecture में डिस्कस किया था। फिर हम जो है मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि हमने उसमें ज्योमेट्रिक सीरीज़ देखी थी और हमें पता है कि इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज़ का जो सम है वो होता है ए और वन माइनस are. यहाँ पर ए जो है वो फर्स्ट वाली टर्म होती है और आर जो है वो कॉमन रेशो होती है। अगर हमारे पास इनफाइनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज़ हो तो उसके सम के लिए हम ये फार्मूला जो है वो यूज़ करते हैं सम अप करने के लिए। और ये एक बहुत ही कॉमन रिजल्ट जिसकी डिटेल्स जो है वो मैंने last lecture में डिस्कस की थी। अगर आपको इसकी डिटेल्स देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में जो है वो लिंक मैंने ऐड कर दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं कि ये हमारे पास जो सीरीज़ है, ये जो फंक्शन हमारे पास था one over one minus x, ये किस तरह इस तरह की ज्योमेट्रिक सीरीज़ की फॉर्म में बन जाता है और ये हमारे पास power series जो है ये क्यों बनती है और यहाँ पर हमने एक्स की वैल्यू लेस देन वन क्यों ली है, क्योंकि हमें पता है कि ज्योमेट्रिक सीरीज़ में कन्वर्जेंस के लिए हमें है वो जो रेशो है वो लेस देन वन चाहिए होती है। अब अपने मेन टॉपिक की तरफ आ जाते हैं कि जो कि है differentiation and integration of power series. अब power series की हमने डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन जो है वो ये डिस्कस करने जा रहे हैं। The sum of the power series, sum of the power series जो है वो हमारे पास, अगर हमने power series का सम जो है वो एफ ऑफ एक्स वाला फंक्शन, इसको हमने power series की फॉर्म में लिखा है और यहाँ पर हमने जो power series की मोस्ट जनरल फॉर्म लिख ली है, यहाँ पर सम जो है वो n is equal to zero to infinity ले लिया हमने, सी एन कोई भी कांस्टेंट वैल्यू हो सकती है और एक्स माइनस ए और इसकी पावर हमने एन ले ली है।
अगर ये हमारे पास सम ऑफ power series है जिसकी डोमेन डोमेन हमारे पास क्या होती है, इसकी इसकी डोमेन जो है वो interval of convergence of the series होती है। जैसा कि last lecture में हमने एक दो तीन examples की इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो फाइंड किया था, तो वो उस power series वाले फंक्शन की जो है वो डोमेन होती है, क्योंकि ये एक फंक्शन बना है और फंक्शन में हमारे पास डोमेन और रेंज दोनों चीज़ें डिस्कस होती हैं। तो हमने क्या कह दिया कि इसमें जो डोमेन होगी वो हमारे पास इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो हमारे पास इसकी डोमेन होगी। We would like to be able to differentiate and integrate such function. इन इस तरह के फंक्शंस को हम लोग जो है डिफ्रेंशिएट और इंटीग्रेट जो है वो दोनों कर सकते हैं। The following theorem which will would not be proved say that we cannot do so by differentiating or integrating such individual terms in the series. अब ये हमारे पास जो है just we would uh, for the polynomials. This is called the term by term differentiation and integration. Basically अभी जो हम लोग रिजल्ट uh, जो थ्योरम जो है वो प्रेजेंट uh, करने जा रहे हैं उसको हम प्रूफ नहीं करेंगे, जस्ट हम उसको step by Step जो है वो उसकी टर्म बाय टर्म उसकी डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन जो है वो हम कर लेंगे, ठीक है। और उस पॉलिनोमियल की हमने टर्म बाय टर्म जो है वो डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन करनी है, हमने उस थ्योरम को प्रूफ नहीं करना। तो सबसे पहले तो हमारे पास जो power series गिवन है, ये हमारे पास एक power series है हैज़ अ रेडियस। इसका हमने कह दिया कि इसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो कैपिटल आर है, कोई भी इसका कैपिटल आर हमने रेडियस ले लिया है। तो फिर ये फंक्शन एफ जो है ये डिफाइंड होगा, इसको हम ऊपर करके भी लिख सकते हैं। जैसे कि हमारे पास समीशन की value n is equal to zero to infinity होती है, तो ये हमारे पास सी नोट आ जाएगा क्योंकि एक्स माइनस ए की पावर ज़ीरो होगी तो वो तो वन आ जाएगा। तो फर्स्ट में तो हमारे पास जस्ट कांस्टेंट टर्म आ रही है, उसके बाद हमारे पास c one x minus a, c two x minus a के इसी तरह अप टू सो ऑन, ये हमारे पास इनफाइनाइट मैनी टर्म्स जो हैं ये आ जाएंगी। ये डिफरेंशिएबल है हमने कहा और देयरफॉर कॉन्टीन्यूस, क्योंकि हमें पता है कि हर ऐसा फंक्शन जो डिफरेंशिएबल हो वो कॉन्टीन्यूस भी होता है, ठीक है। हर कॉन्टीन्यूस फंक्शन डिफरेंशिएबल हो या ना हो ये ज़रूरी नहीं है, मे और मे नॉट होता है, लेकिन अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो कॉन्टीन्यूस ज़रूर होता है। ये एक लहदा डिटेल्स हैं, इसकी डिटेल्स की तरफ हम मूव नहीं कर रहे, लेकिन फ़िलहाल हमें क्या कहा कि हमें ये जो फंक्शन हमारे पास है ये डिफरेंशिएबल फंक्शन है, और अगर डिफरेंशिएबल है तो ये कॉन्टीन्यूस भी होगा किस इंटरवल पे, ए माइनस आर पे। यहाँ पर आर जो है हमने रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस लिया हुआ है, ठीक है, और ए ये वाली वैल्यू है जो हमारे पास यहाँ पर एक्स में से हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो नेक्स्ट हम मूव करते हैं, ज़रा इसको सिंप्लीफाई किया, इसका डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन हमने ले ली है। तो सबसे पहले हमने इसकी डिफ्रेंसिएशन करनी है, इसको रिलेट कर लें कि अगर आप सी नोट जो है वो ये एक कांस्टेंट वैल्यू है, अगर हम इसकी डिफ्रेंसिएशन वो करते हैं, इसका डेरिवेटिव लेते हैं तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि ये विद रिस्पेक्ट टू एक्स जो है वो कांस्टेंट है और हमने एक्स के रिस्पेक्ट इसका डेरिवेटिव लेना है। नेक्स्ट वाली टर्म में अगर हम डेरिवेटिव लेंगे सी वन तो कांस्टेंट वैसे ही आ जाएगा और एक्स का डेरिवेटिव वन आ जाएगा, तो इट मीन्स हमारे पास सी वन आ जाएगा और माइनस ए, ए भी कांस्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव भी ज़ीरो हो जाएगा हमारे पास।
उससे नेक्स्ट अगर हम डेरिवेटिव लेते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा सी टू और ये एक्स माइनस ए का स्केयर है तो इस पर पावर रूल अप्लाई होगा। इसको देख लेते हैं, देखिए सी नॉट यहाँ पर हमारे पास डेरिवेटिव में नहीं आया क्योंकि सी नॉट वाला ज़ीरो हो गया था। और सेकंड वाली टर्म का हमने देखा था कि डेरिवेटिव जो है वो सी वन आ जाता है क्योंकि एक्स का डेरिवेटिव वन है। अब थर्ड वाली टर्म की तरफ मूव करते हैं, इसमें एक तो सी टू कॉन्स्टेंट है, ये वैसे का वैसे आ जाएगा। उसके बाद पावर रूल यूज़ होगा तो ये जो पावर है ये स्टार्ट में आ जाएगा टू और साथ आ जाएगा एक्स माइनस ए। देखिए पावर हमारे पास स्टार्ट में आ गई है और साथ आ गया है एक्स माइनस ए। अब पावर के अंदर वाला जो फंक्शन था ये वाला एक्स माइनस ए, इसका हमने डेरिवेटिव लेना है तो इसकी डेरिवेटिव की वैल्यू वन आ जाएगी और माइनस ए का डेरिवेटिव तो ज़ीरो है, तो ये हमारे पास आ जाएगा two C two into x minus a raise to power one. अब इसकी थर्ड वाली टर्म जो है वो क्यूब में होनी थी, तो उस पर भी हमने पावर रूल अप्लाई किया तो हमारे पास आ गया three C three x minus a square, और आप पावर के अंदर वाले का उसी तरह डेरिवेटिव लेंगे तो वो हमारे पास वन आ जाएगा। इसी तरह अप टू सोन इसके टर्म्स जो हैं वो चलती जाएंगी। अब इसको हमने जनरलाइज जो है इस सम को हमने लिखना है Power series की फॉर्म में, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा। सबसे पहले तो हमारे पास n is equal to one to infinity यहाँ पर लिया है, एन की वेरिएशन फोकस करें क्योंकि एन पे ज़ीरो वाली तो टर्म हमारे पास यहाँ पर ख़त्म हो चुकी थी, तो n is equal to one to infinity हमने ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो इस टर्म पे चलें, सेकंड वाली टर्म पे फोकस करते हैं और इसको जनरलाइज करने की कोशिश करते हैं। सेकंड टर्म है सी टू है, तो यहाँ पर हमारे पास टू आर है, तो it means n into C n आएगा। जैसे कि सी थ्री था तो यहाँ हमारे पास थ्री आर है, और सी वन में हमारे पास वन मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये वाली टर्म हमारे पास आ गई एन इंटू सी एन। अब x माइनस ए जो है ये हर टर्म के साथ आएगा और इसकी पावर क्या होगी, अगर हमारे पास यहाँ पर जो है वो सी वन है तो x माइनस ए की पावर ज़ीरो वो हम इसके साथ लिख सकते हैं क्योंकि वो वन के इक्वल है। और यहाँ पर अगर हमारे पास टू है तो x माइनस ए की पावर क्या आ रही है वन। अगर यहाँ पर हमारे पास सी थ्री है तो x माइनस ए की पावर हमारे पास क्या आ रही है two. It means n minus one power आ रही है। अगर टू है तो टू माइनस वन वन हो जाएगी, थ्री है थ्री माइनस वन टू हो जाएगी। तो it means इसकी जो पावर है x माइनस ए की वो हमारे पास आ जाएगी एन माइनस वन। तो ये हमारे पास जनरलाइज फार्मूला आ गया है किसका, डिफ्रेंसीएशन का। Power series की जो हमने डिफ्रेंसिएशन करनी है उसके लिए हमारे पास ये फार्मूला जो है ये हमारे पास आ गया। अब इंटीग्रेशन को देख लेते हैं। इंटीग्रेशन में जैसे कि हमारे पास फंक्शन जो गिवन था वो ये है, हमारे पास c naught plus c one, ये हमारे पास टोटल फंक्शन है। इसकी अब हमने इंटीग्रेशन करनी है। तो इंटीग्रेशन में सबसे पहले जो फर्स्ट वाली टर्म है वो देखें, एक कांस्टेंट वैल्यू तो साथ ऐड होनी होनी है, उसको मैंने स्टार्ट में लिख लिया है। जो इंटीग्रेशन करने के बाद एक कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आता है, ये वो कांस्टेंट है। उसके अलावा अब नेक्स्ट देखें कि नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, c naught x minus a हमारे पास आ जाएगा। सी नोट के साथ जो है वो हमारे पास एक्स माइनस ए आ जाएगा।
यहाँ से मैं आपको इसको आप क्लियरली देख सकते हैं कि अगर हम इसकी इंटीग्रेशन करते हैं सी नोट की तो ये हमारे पास सी नोट के साथ क्या आ रहा है, एक्स माइनस ए आ रहा है। इसी तरह सी वन के साथ जो है वो एक एक्स माइनस ए था तो उसकी पावर में वन ऐड हो गया और उससे हमने क्या कर दिया, डिवाइड भी कर दिया। इसी तरह सी टू के साथ हमारे पास क्या होगा कि इसकी पावर में वन ऐड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एक्स माइनस ए का स्केयर था, ठीक है, जिसके हमने ये इंटीग्रेशन की है, वो हमारे पास क्या फंक्शन था, फंक्शन था हमारे पास c two into x minus a square. तो इसकी जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो ये सी टू तो कांस्टेंट है, ऐसे कैसे ही रहेगा, एक्स माइनस ए इसके स्केयर में वन ऐड भी हो जाएगा इसकी पावर में और उससे हम डिवाइड भी कर देंगे, तो ये टू प्लस वन थ्री हो जाएगा और थ्री से हमने जो है वो इसको डिवाइड भी कर देना है। तो फाइनली जो हमारे पास सी तो कांस्टेंट वैसे का वैसे इसकी वैल्यू अभी हम फाइंड करते हैं, और ये हमारे पास जो है वो साथ इसके क्या मल्टीप्लाई हो गया है, एन की वेरिएशन जीरो टू इन्फिनिटी है क्योंकि सी नोट से स्टार्ट हो रहा है, और एक सी एन जो है वो इन सब के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, c naught c one c two, इसी तरह अप टू सो ऑन। और अगर हम इसकी पावर की बात करें, अगर यहाँ पर सी नोट है तो यहाँ पर हमारे पास पावर वन आ रही है, और अगर हमारे पास सी वन है तो हमारे पास पावर जो है वो क्या आ रही है, टू आ रही है, और अगर सी टू है तो पावर हमारे पास थ्री आ रही है। तो ये पावर बेसिकली हमारे पास एन प्लस वन की फॉर्म में आ रही है, और जो डिवाइड हो रहा है वो भी सेम वही चीज़ डिवाइड हो रही है जो इसकी पावर में आ रही है, तो डिवाइड भी हम किससे कर देंगे, एन प्लस वन से। तो ये हमारे पास इंटीग्रेशन का फार्मूला बन गया। अब इसमें ये सी अननोन है, सी की वैल्यू जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। अगेन रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो इस power series का भी आर ही होगा। अगर ओरिजिनल वाली power series का रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस आर है, आर की कोई भी वैल्यू हो सकती है, तो जो डिफ्रेंसिएशन करने के बाद या इंटीग्रेशन करने के बाद power series आई है उसका भी रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो आर ही रहेगा। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये आप नोट डाउन कर लें कि अगर ओरिजिनल सीरीज़ का रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस आ रहा है तो इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसिएशन करने के बाद जो सीरीज़ आ रही है उसका भी रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस आर ही होगा। अब इसके जो है पार्ट टू में हमने सी नॉट डी एक्स, अब ये देखिए कि सी नॉट अगर हमारे पास डी एक्स के रिस्पेक्ट जो है वो इंटीग्रेशन करते हैं तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, सी नॉट एक्स और प्लस सी वन कोई भी कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास वन मल्टीप्लाई हो रहा है और वन की इंटीग्रेशन जो है वो एक्स आ जाएगी विद रिस्पेक्ट टू एक्स, और सी वन कोई भी कांस्टेंट इससे हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं हैं कि हम लोग जो है सी नॉट अगर हम कॉमन ले लें एक्स माइनस ए, ये हमारे पास आ जाएगा। अगर हम एक्स की जगह क्या रिप्लेस करें, एक्स माइनस ए, और यहाँ पर सी जो है वो हमारे पास किसके इक्वल है, c one plus a c naught के इक्वल है हमारे पास। ये जो हमने सी लिखा है ये हमारे पास किसके इक्वल है, c one plus a c naught के इक्वल हमने इस सी को लिखा है। So all the terms of the series have the same form, जैसे कि हमने देख लिया कि सारी टर्म्स जो है वो सीरीज़ की इनकी फॉर्म जो है वो सेम ही बन रही है।
अब नेक्स्ट जो है ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप ध्यान से आ, समझ लें। मैं अब इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ आपके पास कि ये दो जो थर्ड और फोर्थ वाले पॉइंट्स हैं ये हमें एक्चुअली क्या बताना चाह रहे हैं। एक्चुअली इसमें अगर आप देखें कि ये समीशन हमारे पास जो है डी डिफ्रेंसिएशन के अंदर आ रहा था और इसको हमने इक्वल किसके लिखा कि हम समीशन वाली नोटेशन बाहर लिख लें और डिफ्रेंसिएशन अंदर कर लें, मीन इनको सेपरेट सेपरेट इनकी डिफ्रेंसिएशन करके फिर ऐड करें या इनको ऐड करके फिर इसकी डिफ्रेंसिएशन करें, तो दोनों केसेस में हमारे पास आंसर जो हैं वो इक्वल होंगे। इसी तरह इंटीग्रेशन वाले केस में देख लें कि अगर इनको सबको सम अप करके फिर इसकी हम इंटीग्रेशन करते हैं या सेपरेट सेपरेट इनकी इंटीग्रेशन करके फिर इनका सम अप करते हैं तो दोनों का आंसर हमारे पास जो है वो सेम ही आता है। तो इसको हम लोग जो है वर्ड्स में किस तरह एक्सप्रेस कर सकते हैं। For finite sum we know that finite के लिए तो ये चीज़ें हमने पहले ही देखी हुई हैं कि द डेरिवेटिव जो डेरिवेटिव है derivative of sum of the derivative of sum is the sum of the derivative. चाहे हम डेरिवेटिव लें सम लेकर, जैसे कि ये इसको हम कह सकते हैं डेरिवेटिव ऑफ द सम और the sum of the derivative, ठीक है। इन दोनों वर्ड्स को ध्यान से समझे, इसको हम क्या कैसे पढ़ेंगे, डेरिवेटिव ऑफ द सम, और ये जो सेकंड वाला एक्सप्रेशन है जो हमने राइट साइड पे लिखा है इसको हम कैसे पढ़ेंगे, इसको हम कहेंगे sum of the derivatives. Derivatives लेके फिर उसका सम किया है और इसको हम पढ़ रहे हैं डेरिवेटिव ऑफ सम के सम लेके फिर उसका डेरिवेटिव लिया है, ठीक है। तो अब इसी तरह सेकंड वाली स्टेटमेंट को हम पढ़ सकते हैं the integral of sum is the sum of the integrals. Integral हम जो है वो बाद में ले रहे हैं, ये integral of the sum is equal to sum of the integral, ठीक है। जैसे हमने प्रीवियस में समझा इसी तरह ये दोनों भी हमारे पास जो है वो आपस में इक्वल होंगे। अब इक्वेशन थ्री और four assert that the same is true for infinite sum. ये चीज़ें हमने फाइनाइट के लिए तो देखी हुई थी कि होल्ड करती हैं। अब यहाँ से हमें थ्री और फोर इक्वेशन से ये पता चल गया कि अगर हमारे पास इनफाइनाइट सम हो तो ये उस केस में भी ये चीज़ें जो है ये होल्ड करेंगी। Dealing with power series for other type of series of functions the situation is not as simple. अब हमने ये power series के केस में जो है हमने कहा कि अगर इनफाइनाइट सम होगा तो फिर भी जो है ये हमारे पास एग्जिस्ट करता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि बाकी जो सीरीज़ हैं और या बाकी जो सिचुएशंस हैं फंक्शंस की उसमें भी ये चीज़ जो है ऐसे ही होल्ड कर रही हो, क्योंकि उसमें इतना सिंपल नहीं होगा ये। Theorem 2 says that the radius of convergence remains the same when a power series is differentiation or integrated. जैसे कि अभी मैंने आपको बताया उस रिजल्ट में कि अगर उसको डिफ्रेंसिएशन उसकी कर ली जाए या इंटीग्रेशन कर ली जाए तो जो ओरिजिनल power series का रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस होता है वो ही डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन करने के बाद जो power series आती है उनका होता है। However this does not mean that the interval of convergence remains the same.
रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस तो रिमेन सेम रहेगा, लेकिन हम ये नहीं कह रहे कि उसका इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस भी सेम होगा। हो सकता है जो डिफ्रेंसिएशन होने के बाद हमारे पास सीरीज़ है उसका इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस कुछ डिफरेंट हो, और जो डिफ्रेंसिएशन से पहले हमारे पास सीरीज़ है उसका इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो कुछ डिफरेंट हो। It may happens that the original series convergence at the end point whereas the differential series is divergent there. ऐसे भी हो सकता है कि ये हमारे पास एक नोट है, इसको भी नोट डाउन कर लें कि जो हमारे पास ओरिजिनल सीरीज़ है वो कन्वर्जेंट हो जो एंड पॉइंट्स पे जो हमने इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस लिया था, जबकि जो उसको डिफ्रेंशिएट करने के बाद सीरीज़ आए वो उस एंड पॉइंट्स पे जो है वो डाइवर्जेंट हो। अब ये एक बेसल फंक्शन है, इसको इसकी ज़्यादा डिटेल्स में हम नहीं जाते, लेकिन आपने इसको याद रखना है कि बेसल फंक्शन आपका जो है ये जे नॉट ऑफ एक्स, ये इसकी वैल्यू क्या होती है, ये minus one raise to power n और एक्स रेज टू पावर इसमें होता है टू एन, एक्स की पावर भी यहाँ पर टू एन होती है और यहाँ पर डिनोमिनेटर में आता है टू और इसकी पावर भी हम लेते हैं टू एन। उसके अलावा एन फैक्टोरियल होता है इसमें डिनोमिनेटर में और उसका हम स्केयर ले लेते हैं और इस फंक्शन को हम कहते हैं बेसल फंक्शन। ये आपको याद होना चाहिए कि बेसल फंक्शन हमारे पास क्या है। इसमें समीशन हम n is equal to zero to infinity ले रहे हैं और माइनस वन की पावर क्या ले रहे हैं एन, जहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये एक अल्टरनेटिव सीरीज़ बनेगी। और उसके अलावा हमने क्या कहा कि x की पावर यहाँ पर टू एन होगी और इसी तरह डिनोमिनेटर में जो टू है उसकी पावर भी हम टू एन ले लेंगे और एन फैक्टोरियल का हम जो है वो स्केयर ले रहे हैं, is defined for all x. ये हमारे पास x की ऑल वैल्यूज़ के लिए डिफाइंड होता है, ठीक है। कि x जो है वो हमारे पास न्यूमिनेटर में है तो ऐसी कोई भी x की वैल्यू नहीं है जिसमें ये अनडिफाइंड हो सके। अब इसके बेसल फंक्शन की जो है हमने डिफ्रेंसिएशन देखनी है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बेसल फंक्शन है, ये डिफरेंट जगहों पे हमारे पास यूज़ होता है, लेकिन अभी हम इसकी जो है वो डिफ्रेंसिएशन करके देखने लगे हैं एज अ सम में, क्योंकि हमने कहा कि हम सम अप करके उनकी डिफ्रेंसिएशन करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करके उनका सम कर लें तो दोनों से हमें जो है वो सेम ही रिजल्ट मिलेगा। Is differentiated for all values of x and its derivative is found by term by time differentiation as follows. अगर हम इसको टर्म बाय टाइम जो है differentiation with respect to x करने जा रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट से डिफ्रेंसिएशन होने जा रही है, तो यहाँ पर हमारे पास एक्स का फंक्शन जो है वो सिर्फ एक यही टर्म है जिसमें हमारे पास एक्स आ रहा है, जिसमें एक्स की पावर जो है वो क्या है टू एन, तो इस पर पावर रूल अप्लाई होगा। Minus one raise to power n, ये भी एक कांस्टेंट टर्म है, two raise to power two n ये भी कांस्टेंट है, और एन फैक्टोरियल का स्केयर जो है ये तीनों तो कांस्टेंट टर्म्स आ गई हमारे पास। हमने डेरिवेटिव किसका लेना है x raise to power two n का, तो इसमें पावर रूल जब लगेगा तो टू एन आ गया हमारा स्टार्ट में और एक्स की पावर में से हमने क्या किया वन सब्ट्रैक्ट कर लिया, तो ये हमारे पास लग गया पावर रूल। उसके बाद पावर के अंदर एक्स था, एक्स का हमने डेरिवेटिव लिया तो वो हमारे पास वन आ गया, तो इट मीन्स के जे डैश ऑफ एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है, ये हमारे पास जो है इसके डेरिवेटिव की वैल्यू आ गई, बेसल फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू।
अब नेक्स्ट हम कुछ और examples देखने जा रहे हैं ताकि हमारे पास ये जो है कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए इसका। Express one over one minus x square as a power series by differentiating equation one. अब इसको हमने डिफ्रेंशिएट करके जो है इसका बताना है कि इसकी power series क्या बन रही है और इसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस वो भी हमने डिस्कस करना है। जैसे कि हमने previous lecture में इसकी डिटेल डिस्कस की थी कि अगर हमारे पास one over one minus x आता है तो हम इसको इस तरह सीरीज़ की power series की फॉर्म में लिख सकते हैं। N is equal to zero to infinity बनता है और x raise to power n, तो ये इसकी सीरीज़ बनती है इस फंक्शन की। तो अब हमारे पास आ रहा है one over one minus x और इसका स्केयर है। अब देखें इसकी अगर हम differentiation करते हैं, ये हमारे पास इक्वेशन वन है, इसकी हमें करनी है differentiation. अभी इसकी स्टेप टर्म बाय टर्म जो है वो differentiation करके देखते हैं और फिर इसको सम अप करते हैं और देखते हैं कि क्या आता है। अगर हम इसकी लेफ्ट साइड की differentiation करते हैं तो इस पर हमारे पास लगेगा पावर रूल, ये हमारे पास आ जाएगा माइनस वन और वन और one over one minus x और इसकी पावर हमारे पास आ जाएगी माइनस टू आ जाएगी इसकी पावर, और पावर के अंदर वाले का जब हम डेरिवेटिव लेते हैं तो वो हमारे पास माइनस वन आता है। तो इस तरह ये हमारे पास जो है ये इसका डेरिवेटिव जो है one over one minus x का होल स्क्वायर ये हमारे पास बन जाएगा। क्योंकि इसको मैं दोबारा आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ अगर आपको इसमें कोई कन्फ्यूजन आ रहा है कि one over one minus x इसका हमने डेरिवेटिव लेना है तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं one minus x raise to power minus one, ठीक है। तो जब इस पर पावर रूल अप्लाई होगा तो इसकी पावर में वन सब्ट्रैक्ट होगा तो ये माइनस टू हो जाएगा और यहाँ से एक माइनस वन पावर के अंदर वाले का डेरिवेटिव लेंगे तो ये अगेन positive हो जाएगा। अब हमने लेफ्ट साइड का तो डेरिवेटिव ले लिया, अब राइट साइड की तरफ मूव करते हैं। वन का डेरिवेटिव लेंगे वो हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, एक्स का डेरिवेटिव लेंगे वो हमारे पास आ रहा है वन, और एक्स स्क्वायर का अगर हम डेरिवेटिव लेते हैं तो ये हमारे पास आ रहा है टू एक्स। इसी तरह एक्स क्यूब का अगर हम डेरिवेटिव लेते हैं तो ये हमारे पास आ रहा है three x square. Again power rule हमने अप्लाई किया अप टू सोन, इसी तरह ये बनता जाएगा। और हम इसको असल में वेरीफाई कर रहे हैं कि अगर हम step by Step इसके डेरिवेटिव ले रहे हैं या इसको समीशन की फॉर्म में ले रहे हैं तो ये दोनों हमारे पास इक्वल आ रहे हैं। अब इसको समीशन की फॉर्म में इसका डेरिवेटिव लेने लेते हैं तो ये हमारे पास क्या बनेगा, पावर रूल अप्लाई होगा, एन स्टार्ट में आ जाएगा और इसकी पावर में से वन जो है हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा x raise to power n minus one, okay. और अब पावर के अंदर जो है वो हमारे पास एक्स एक्स का डेरिवेटिव अगर हम लेते हैं तो वो हमारे पास आ जाता है वन। तो फाइनली जो इसके डेरिवेटिव की हमारे पास वैल्यू आ गई और यहाँ पर हम जो समीशन अप्लाई करेंगे, अब यहाँ पर n is equal to one to infinity है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो टू इन्फिनिटी था और जो नेक्स्ट हमारे पास टर्म आ रही है वहाँ पर हमारे पास यहाँ अगर ज़ीरो टू इन्फिनिटी है तो यहाँ हमारे पास x की पावर वो लिमिट वो n की जो वैल्यू है वो वन टू इन्फिनिटी होगा, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर हमारे पास एक टर्म जो है वो कम हो गई थी, वन का डेरिवेटिव ज़ीरो हो गया था, इसलिए हमने n is equal to one to infinity लिया, ठीक है। अगर हम इसको ज़ीरो टू इन्फिनिटी करना चाहें तो फिर वो इसकी लिमिट अगर चेंज होगी तो यहाँ पर भी थोड़ी सी हमारे पास वेरिएशंस आएंगी। इसको वेरीफाई भी करके देख सकते हैं कि ये समीशन हमारे पास यही बनता है।
एन की जगह अगर हम वन पुट करते हैं तो x raise to power zero हो जाएगा, तो फर्स्ट वाली टर्म हमारे पास आ जाएगी वन। अगर हम एन की जगह टू पुट करते हैं तो ये हमारे पास सेकंड वाली टर्म जो है यहाँ पर two minus one x raise to power one हो जाएगा, टू इंटू एक्स हो जाएगा। इसी तरह अगर हम एन की जगह थ्री पुट करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा three into three minus one, तो ये थ्री एक्स स्केयर बन जाएगा। तो ये n is equal to one के लिए तो ये ट्रू है। अब इसको हम लोग n is equal to zero में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, तो अगर हम ज़ीरो में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो n is equal to zero to infinity अगर लेना चाह रहे हैं तो ये हमारे पास बन जाएगा एन प्लस वन और x raise to power n हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हमने एक वैल्यू जो है वो n is equal to zero से स्टार्ट करना चाह रहे थे, तो अगर ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा एन प्लस वन, फिर जब हम एन की जगह ज़ीरो पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन और इसकी पावर में सिंपली एन बच जाएगा क्योंकि हम प्लस वन एक टर्म और इसमें ऐड कर रहे हैं, मतलब हम कह रहे हैं कि हम इसको ज़ीरो से इसकी वेरिएशन लिख सकें। तो ये इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि अगर आप समीशन में लिमिट चेंज कर रहे हैं तो उससे उसके लिहाज से फंक्शन भी आपका चेंज होता है। ठीक है, ये नहीं कि आप समीशन में लिमिट चेंज कर दो फंक्शन को चेंज ही ना करें। तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा कि the radius of convergence of the differential series is the same as that of the original series, namely r is equal to one. यहाँ पर आर की वैल्यू जो है वो हम क्लियरली देख सकते हैं कि हमारे पास वन ही बन रही है। ठीक है, तो इसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो वन ही बनेगा। और इन अब नेक्स्ट हम जो है वो देख लेते हैं कि find the power series representation of log one minus x and its radius of convergence. अब वह log वन ओवर एक्स के लिए हमने चेक करना है कि हमारे पास ये किसका बनता है। We notice that except for the factor of minus one, अगर हम एक्स की वैल्यू माइनस वन नहीं लेते तो उसके अलावा जो है the derivative of the function, इस फंक्शन का जो डेरिवेटिव है हमारे पास क्या बनेगा वन ओवर वन माइनस एक्स। तो फिर उसके अलावा ये सारी टर्म्स के लिए हमारे पास जो है इस फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट कर रहा है। तो इसको हम देख लेते हैं ज़रा कि ये हमारे पास क्या बनता है। अब हमने दोनों साइड्स को जो है वो इंटीग्रेट करना है फंक्शन की। तो ये हमारे पास इंटीग्रेशन करने के बाद पहले तो ये फंक्शन था one over one minus x, ठीक है, इसकी ये ज्योमेट्रिक सीरीज़ या पावर सीरीज़ की फॉर्म में इसको हम लिख सकते हैं one plus x plus x square. तो ये हमने इसको पावर सीरीज़ की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। पावर सीरीज़ में कन्वर्ट करने के बाद अब हम इसकी जो है वो इंटीग्रेशन करने जा रहे हैं कि डायरेक्ट इसकी इंटीग्रेशन करना जो है वो इतना ईजी नहीं है, लेकिन अगर हम इसको पावर सीरीज़ की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो फिर हम इसकी इंटीग्रेशन जो है वो ईजीली कर सकते हैं और वो हमारे पास कुछ इसकी वैल्यू जो है अब आ जाएगी। ये तो हमने पावर सीरीज़ में कन्वर्ट किया, उसके बाद हम इंटीग्रेशन करने जा रहे हैं तो वन की इंटीग्रेशन करेंगे वो आ जाएगा एक्स। अगर हम एक्स की इंटीग्रेशन करते हैं तो वो हमारे पास आता है एक्स स्क्वायर ओवर टू। इस तरह एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो वो x cube over three plus up to so on को एक कांस्टेंट वैल्यू हम इसमें ऐड कर देंगे।
अब एक्चुअली हमें इसकी power series बनानी थी, तो अब इसकी power series क्या बनेगी वो हम देख लेते हैं कि इसकी power series हमारे पास क्या बनेगी। <clears throat> क्योंकि हमारे पास x की पावर जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वन है, यहाँ पर हमारे पास x की पावर टू है और डिवाइड भी टू से हो रहा है, x की पावर थ्री और डिवाइड भी थ्री से हो रहा है। तो अगर हम एक, या तो हम n की वेरिएशन वन टू इन्फिनिटी ले लें, ठीक है, या फिर हम n, अगर n की वेरिएशन जो है वो ज़ीरो टू इन्फिनिटी, अगर वन टू इन्फिनिटी लेते हैं फिर तो ये हमारे पास डायरेक्ट ये बन जाएगा x raise to power n over n, ठीक है, क्योंकि वन ओवर वन आ रहा है, इसकी पावर टू है तो डिनोमिनेटर में भी टू आ रहा है, पावर थ्री है डिनोमिनेटर में थ्री आ रहा है और साथ जो है वो सी ऐड हो रहा है। और अगर हम एन की वेरिएशन ज़ीरो से लेना चाह रहे हैं तो फिर हमें एक्स की पावर जो है वो एन प्लस वन करनी पड़ेगी और इसके डिनोमिनेटर में भी एन प्लस वन करना पड़ेगा, क्योंकि पहली एन की वैल्यू अगर हम ज़ीरो ले रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास ये आ जाएगा x raise to power n plus one over n plus one. तो ये हमारे पास power series इसकी आ गई। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं to determine the value of c. अब हमने इस सी की वैल्यू, सिर्फ ये सी एक हमारे पास अननोन था इस power series में, तो इस सी की वैल्यू जो है वो हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं कि सी की वैल्यू हमारे पास क्या आती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि फंक्शन में एक्स की जगह ज़ीरो पुट करते हैं। अगर हम फंक्शन में एक्स की जगह ज़ीरो पुट करते हैं तो ये हमारे पास minus log one minus x था, तो एक्स की जगह ज़ीरो हो गया और लॉग जो है वो वन वो हमारे पास ज़ीरो होता है, तो it mean सी की वैल्यू जो कांस्टेंट है उसकी वैल्यू तो हमारे पास आ गई है ज़ीरो। तो फाइनली जो हमारे पास सीरीज़ बन रही है वो ये नेगेटिव क्यों आया, क्योंकि माइनस हम इस साइड पे ले रहे थे, minus log one minus x की हमने इंटीग्रेशन ली थी तो हमारे पास वैल्यू आ रही थी। तो it means कि ये जो नेगेटिव है इसको हम राइट साइड पे अगर शिफ्ट कर दें तो फाइनली हमारे पास सीरीज़ जो है वो ये बन रही है, सारी टर्म्स के साथ हमारे पास नेगेटिव आएगा n is equal to one to infinity के लिए x raise to power n over n. और यहाँ पर हमने क्या कहा कि यहाँ पर ये जो एक्स मोड है इसकी वैल्यू जो है वो होगी लेस देन वन। तो अगेन इसका रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो वन ही आ रहा है, जैसे कि ओरिजिनल सीरीज़ का था हमारे पास। अब हमने नोटिस ये करना है कि अगर हम x की वैल्यू को वन ओवर टू से रिप्लेस कर देते हैं तो हमारे पास रिजल्ट जो है वो क्या आता है। X की वैल्यू अगर हमने वन बाई टू ले ली है, x हमारे पास क्या था वन, यहाँ पर हमारे पास जो फंक्शन था उसमें हो रहा था वन माइनस एक्स हो रहा था, तो यहाँ पर हमने x की जगह अगर वन बाई टू पुट कर दिया तो ये हमारे पास one minus one by two तो वन बाई टू ही आ जाएगा। तो अब ये वन बाई टू के लिए हम देख लेते हैं कि हमारे पास सीरीज़ क्या बनेगी। मैं इसको पूरा नहीं सोल्व किया, बस मैंने यहाँ पर इसकी जो है वो वैल्यूज़ पुट कर दूँगी x is equal to one by two के लिए। तो फाइनली ये हमारे पास आ जाएगा, यहाँ पर वन बाई टू आ रहा है हमारे पास। अब ये अच्छा, इसको मैं पहले आपको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके बता देती हूँ कि लॉग वन बाई टू जो है वो माइनस लॉग ऑफ टू के इक्वल कैसे आ रहा है।
पहले तो इस चीज़ को देख लेते हैं कि ये दोनों साइड्स हमारे पास इक्वल कैसे आ रही हैं, फिर आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर हमने नेगेटिव साइन क्यों नहीं यूज़ किया, क्योंकि यहाँ पर तो Power series में हमारे पास सारे नेगेटिव आ रहे थे, लेकिन यहाँ हमने नेगेटिव नहीं यूज़ किया क्योंकि यहाँ से हमारे पास एक नेगेटिव और आ रहा था। अब ये कैसे बना, क्योंकि लॉग की हमारे पास एक प्रॉपर्टी है कि अगर लॉग में हमारे पास डिवीजन में हो तो हम उसको सब्ट्रैक्ट में लिख सकते हैं। मीन लॉग वन ओवर टू को हम लोग लिख सकते हैं log one minus log two. तो इसलिए हमने इसको जो है वो लॉग वन ओवर टू को इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया कि हमने इसको लिख लिया log one minus log of two. तो लॉग ऑफ वन जो है वो तो हमारे पास ज़ीरो हो गया, बाकी हमारे पास माइनस लॉग ऑफ टू जो है सिर्फ यही बच गया। तो ये हमने लॉग का जो है वो रूल यूज़ करके इसकी वैल्यू जो है हमारे पास माइनस लॉग ऑफ टू आ गई है। अब ये जो है माइनस इस तरफ भी हमारे पास सारी टर्म्स के साथ माइनस आना था, और अब हमारे पास राइट साइड पे भी जो है माइनस था, तो लेफ्ट साइड पे भी हमारे पास माइनस लॉग टू बन चुका है इसकी जगह, ठीक है। तो वो दोनों साइड्स में हमारे पास माइनस है, तो इसको दोनों साइड्स को हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइनली हमारे पास लॉग ऑफ टू आ जाएगा। अब सिर्फ एक्स की जगह हमने वैल्यूज़ पुट करनी है। तो सबसे पहले तो एक्स था हमारे पास, एक्स की जगह आ जाएगा वन बाई टू, फिर एक्स का स्केयर है और उसके साथ टू मल्टीप्लाई भी हो रहा है, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास वन बाई टू है, तो वन बाई टू का स्केयर हमारे पास आ जाएगा वन बाई फोर, और वन बाई फोर से जब हम टू मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ जाता है वन ओवर एट। अब एक्स क्यूब है तो टू क्यूब हमारे पास क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। टू एट से हम जब थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा वन ओवर ट्वेंटी फोर। इसी तरह हम टू की पावर फोर लेंगे और फिर उसको हम लोग जो है वो मल्टीप्लाई कर देंगे फोर के साथ, तो ये हमारे पास आ रहा है वन ओवर सिक्सटी फोर। तो इसी तरह ये टर्म्स हमारे पास बनती जाएंगी। अब इसके लिए जनरली हमने देखना है कि हमारे पास किस तरह का ये रिजल्ट जो है वो समेशन की फॉर्म में हो रहा है। एक तो ये एन मल्टीप्लाई हो रहा है, उसके अलावा जो है वो two raise to power n आ रहा है, क्योंकि x raise to power n था तो यहाँ पर हमारे पास two raise to power n आ रहा है, तो ये समेशन में हमारे पास इसका बन जाएगा n is equal to one to infinity और वन ओवर एन और टू रेज टू पावर हमारे पास क्या बन गया है एन। तो फाइनली ये हमारे पास एक्सप्रेशन जो है वो इसका बन जाएगा जो हमने फाइंड आउट कर लिया है। अब हम नेक्स्ट जो है वो हम लोगों ने टेंजेंट के लिए देखना है कि find the power series representation for f of x is equal to tangent inverse of x. अगर हमारे पास एफ ऑफ एक्स की ये वैल्यू है तो इसकी हमने Power series जो है वो रिप्रेजेंटेशन जो है वो फाइंड करनी है, ठीक है। अब डायरेक्टली इसकी फाइंड करना मुश्किल है, तो इसको वही ऑब्जर्व डेट हम इसके भी डेरिवेटिव लेके, जैसे पीछे हमें लॉग वाला था तो उसकी हमें डायरेक्ट फाइंड करना मुश्किल थी, तो इसलिए हमने उसकी इंटीग्रेशन यूज़ करके, कि उसके में इंटीग्रेशन जो है वो यूज़ करके वहाँ से हमने उसकी देखा कि हम किस तरह उसकी Power series फाइंड की हमने। अब हमारे पास टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स है, तो इसका हम डेरिवेटिव जो है ये one over one plus x square का डेरिवेटिव होता है टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स। तो अगेन हम उसी तरह इसकी इंटीग्रेशन यूज़ करके टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स का डेरिवेटिव जो है वो है one over one plus x square, it means one over one plus x square का स्केयर की जो इंटीग्रेशन है वो टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स आती है। तो इसको अगेन हम यूज़ करके अब इसकी जो है वो Power series फाइंड आउट करेंगे।
जब हम इसको देखने जा रहे हैं कि इसमें हमारे पास Power series जो है वो इसकी अब किस तरह बना सकते हैं, तो अगेन हमारे पास जैसे टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स के अभी मैंने आपको बताया कि इसकी अगर हम one over one plus x square की इंटीग्रेशन करें तो हमारे पास टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स आ जाता है। और टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स की अब हम Power series फाइंड आउट करना जा रहे हैं और one over one plus x square इसकी ये चीज़ हम पहले ही डिटेल में पिछले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे इसकी जो है Power series जो है वो ये बन जाती है one minus x square plus x raise to power four minus x raise to power six. तो ये हमारे पास इसकी Power series बनती है। अगर हम इस दोबारा इसको देखना चाहें तो इसको वन यहाँ पर हमें माइनस चाहिए होता है तो इसलिए हम माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं और फिर वहाँ से हम लोग जो है अगेन इसको इक्वेशन नंबर वन जो हमने डिस्कस की थी स्टार्ट में इस लेक्चर में भी, तो उसको उसी तरह हमने इसकी ये जो है Power series ये बन जाती है। अब इसकी हमें करनी है इंटीग्रेशन, तो वन की इंटीग्रेशन जो है वो तो हमारे पास कांस्टेंट जो है वो वन की इंटीग्रेशन तो एक्स आ जाएगी हमारे पास, लेकिन एक हमें कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन इसमें ऐड करना है तो उसको मैंने स्टार्ट में लिख दिया, ये हमारे पास सी वो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है। अब अगर एक्स स्क्वायर की हम इंटीग्रेशन करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगी एक्स क्यूब ओवर थ्री। इस तरह अगर हम एक्स फोर की इंटीग्रेशन करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा x raise to power five over five और x raise to power six की integration x raise to power seven over seven. तो ये माइनस प्लस तो साथ वैसे ही आते जाएंगे क्योंकि इसमें हमारे पास जो है वो पावर्स जो हैं वो positive ही आएंगी। Plus up to so on ये इन्फिनिटी तक जाएगा। ये सी हमने कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन ऐड कर दिया। तो अब इसको हम देख लेते हैं। अब इस सी की वैल्यू भी हमने फाइंड करनी है। सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए अगेन हमें x is equal to zero पे चेक करना पड़ेगा। एक्स को इक्वल टू ज़ीरो अगर हम पुट करते हैं तो हमारे पास सी जो है वो टेंजेंट इनवर्स ऑफ ज़ीरो इसके इक्वल आते हैं। देखिए यहाँ पर अगर हम सारी टर्म्स में x is equal to zero put कर देते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे राइट हैंड साइड पे, तो ये ये सारी तो ज़ीरो हो गई, ये c is equal to tangent inverse of zero आ गया। तो टेंजेंट इनवर्स ऑफ ज़ीरो जो है वो हमारे पास ज़ीरो होता है क्योंकि साइन ऑफ ज़ीरो जो है वो उसकी वैल्यू हमारे पास ज़ीरो होती है, तो साइन इनवर्स ऑफ ज़ीरो जो है वो भी ज़ीरो हो जाता है। तो टेंजेंट इनवर्स ऑफ ज़ीरो जो है वो ज़ीरो होता है, इसलिए हमारे पास कांस्टेंट तो हो गया इसमें भी ज़ीरो। अब इसको हम सम की फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, ये plus minus plus minus form में, तो ये हमारे पास अल्टरनेटिव सीरीज़ बन रही है। तो फर्स्ट वाली टर्म हमारे पास positive है, अगर हम एन की लिमिट ज़ीरो टू इन्फिनिटी लेते हैं तो minus one raise to power n ही आ जाएगा क्योंकि फर्स्ट वाली टर्म positive आ जाएगी इससे और सेकंड वाली फिर नेगेटिव बन जाएगी। ये तो हमने रिलेशनशिप देख लिया कि इनके साइंस के लिए कि अल्टरनेटिव सीरीज़ बन रही थी, तो ये हमने देख लिया। अब इन टर्म्स के लिए भी हमने रिलेशनशिप देखना है, तो वो हमारे पास क्या बन रहा है। अगर हमारे पास फर्स्ट वाली टर्म है तो इसमें हमारे पास पावर आ रही है वन, सेकंड पे हमारे पास आ रही है थ्री पावर, फिर फाइव, फिर सेवन, तो बेसिकली हमारे पास और पावर्स बन रही हैं। तो अगर एन की वेरिएशन ज़ीरो से ले रहे हैं तो ये टू एन प्लस वन हमारे पास बन जाएगा। ठीक है, अगर हम एन की वेरिएशन वन से लेते हैं तो ये टू एन माइनस वन बन जाता हमारे पास इसकी पावर में, लेकिन एन की वेरिएशन ज़ीरो से है तो ये टू एन प्लस वन बन जाएगा। टू एन माइनस वन के लिए आप खुद से आ, लिख के इसको एन is equal to one के लिए वेरीफाई कर सकते हैं कि वहाँ पर आपको टू एन माइनस वन लिखना पड़ेगा पावर में और डिनोमिनेटर में, तभी ये सारी टर्म्स आपकी बन सकेंगी।
ठीक है। अगेन हम देख सकते हैं कि radius of convergence of the series is one, the radius of convergence, जैसे कि टेंजेंट इनवर्स ऑफ एक्स का अगर रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस वन था तो यहाँ पर भी हमारे पास जो है वो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जो है वो वन ही आ रहा है, ठीक है। This power series for the tangent obtained in the example is called. अच्छा जी, अब इस power series को ना हम लोग जो है वो एक स्पेशल नाम भी दे सकते हैं, जिसे हमने कहा कि ये जेम्स ग्रेगोरियो था, इसको हम लोग उसके वजह से who is anticipated some of the Newton's discoveries, जो कि सम न्यूटन्स डिस्कवरीज में भी हमारे पास इसके नाम है, इसके, इसके नाम से इसको हमने जो है वो सीरीज़ का नाम दे दिया है। अब इस सीरीज़ को जो है ये वैलिड जो है वो हमारे पास किस लिए होती है, माइनस वन से लेकर जो है वो हमारे पास वन तक वाली जो अगर हम टर्म्स ले रहे हैं तो ये उन सब के लिए जो है ये सीरीज़ जो है वो वेरिड होती है। इसके अलावा भी कुछ और टर्म्स हैं उनको एवेल्यूएट हम कर सकते हैं। अच्छा, आप ये जो है आपने इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश करनी है, अगर तो ये नहीं आपसे सॉल्व होगा तो उसके बाद नेक्स्ट lecture में इंशाल्लाह या नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड कर दूँगी। यहाँ पर हमारे पास जो फंक्शन है इंटीग्रेशन के अंदर वो है one over one plus x, इसकी पावर हमने सेवन ली है, ठीक है। और ये एक डेफिनेट इंटीग्रल की बाद में आपने fundamental theorem of calculus use करके जो आपका आंसर आया होगा उसमें आपने ये लिमिट्स पुट करनी है ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो इसको आपने अप्रोक्सीमेट करना है within ten raise to power minus seven. तो इसका सोल्यूशन आप लोगों ने खुद इसको सॉल्व करने की कोशिश करनी है। जैसे अभी हमने दो तीन examples जो मैंने आपको डिटेल में सॉल्व करके बताई हैं उसमें बस एक स्टेप आपने एंड पे एंड करना है कि ये fundamental theorem of calculus put करके इन लिमिट्स की वैल्यू पहले तो इसको एवेल्यूएट करना है, फिर ये लिमिट्स पुट कर देनी है। तो ये आपका आज का होमवर्क है। अगर आपसे नहीं सॉल्व होगा तो फिर मैं आप लोगों को ये सॉल्व करके बता दूंगी, लेकिन आपने इसको खुद सॉल्व करने की कोशिश करनी है। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।